आई रेड़ी? आई एम रेड़ी. ये है ब्रेफलेस 2020 का? ठीक है, ओके. ये ये नो है, ये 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 स है. ठीक है. ये स है सर. ठीक है. जिन्दगी में बैसे कोई भी आप से कुछ कहे, तो जायतर आपकी जुबान पर ये स रहता है कि नो रहता है? डिपेंड करता है कि क्या कह र हमारे बड़े-बड़े जो नामबर लोग हैं इसकी. नसीम विकी साब मुझे मेरा हफजा अगर ठीक काम कर रहा है हमारे शो में आए. और बहुत सारे लोग आए. वो बड़ी फराख दिली से आपका जिक्र करते हैं कि अब्तदाई दिनों में आपने बहुत सपोर्ट किया देखे सर अच्छे वक्तों में अगर आपने महबतیں बांटी हों तो बुरे वक्तों में वो आपके काम आती है. ये भी आप समझ लीजे कि मैंने इनहेरिट किया. और मैं सलाम पेश करता हूँ उन सब लोगों को जिनमें सर फहरिस्त मैं दो तीन नाम लेना चाहूंगा. एक इस बात का इजहार करते हैं, ये बड़े होसले की बात है. अच्छा वसीम भाई, आप सिर्फ अदाकार नहीं है. मेरी चुक्ति आपसे बड़ी पुरानी कुर्बत है, बहुत अपने काम भी खटे किया. मेरे बज़े बड़ा इजाद आसल है कि मेरे कई प्लेज में आपने काम की लबास में, तालुक में, और भी कई सीरियल में थे. और उस जमाने की लौट में बहुत सरो में ये बात थी. मेरी, जिन से भी सराम द्वार रही शजाद साब से, फर्दौस साब से, बहुत सरो में, ये ताप अच्छे बुरे तो सब पढ़ने लिखने वाले लोग थ दोर के वो वज़दारी के नजर आते हैं उसमें वो जड़े काटना वो सब चलता था क्या अब भी वो वज़दारी वो महबतें उसी मिगदार में काइम हैं या आप समझते हैं कि कमी हुई हुई है अब मेरा ख्याल है के काइम है क्यूंकि मैने कराची में मैं अक्सर प्राइविट प्रिच्छिंज में तो मैंने देखा है कि वो एक दूसरे के लिए सारे नए जो लोग हैं बड़े सपोर्टिव हैं बहुत रिस्पेक्ट देते हैं एक दूसरे को और मैंने तो किसी को कमसकम किसी की जड़ काटते हुए नहीं देखा और इंतहाई इज़त देते हैं वो आपको तो आप समझने कि सवाले से मौश्रा वो पीछे नहीं ग्या, नीचे नहीं ग्या, वहीं खड़ा है या बेहतर हुआ है पहले से? मैं अपनी फील्ड की बात करूँगा। कि हमारी फील्ड में तो बेहतर ही हुआ है. च्छा है। मैंने यहीं समझता कि वो नीचे ग्या है. और वसीम अबास साब क्या समझते हैं कि अपनी फील्ड से हटके बाकी माश्रा माशरा तो हमारा ओवर आल इंतहाई डिटीरियेशन की तरफ गया है हमारे माशरे ने पुराने लोग हमने अब पैदा ही नहीं होते उस तरह ने लोग बड़े लोग पैदा ही नहीं होते आप बता दीजे मुझे कि कोई राइटर उस लेवल का कोई कोई म्यूजिक डिरेक्टर कोई मैं अपनी फील्ड के हवाले से बात कर रहा हूँ अब दौर बदल गया है अब आईटी का जमाना आ गया है अब ग्राफिक्स का जमाना आ गया है और बहुत बहुत अच्छी फिल्मे यहाँपे बन रही है लेकिन अफसोसनाक बात ये है कि वो लोग जो जो दौर था जिसमें मंटो साहब थे जिसमें एमददीम कास्मी साहब थे कैसा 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 काम इससे बड़े बड़े लोग जो इनसानी नفسियात की बारीकियों पर जी उस्ताथ दमंत साथ थे Search अमत Fey хозя साथ थे और भाशमी साथ थे फिर जब आप लोग काम कर रहे थे Net मInnani भाई थे, बीगर लोग थे बे चुमार लोग थे अब वो श्वाक साथ कहां से पैदा होंगे दोबारा बादो आपा कहां से आएंगी भाई टॉक्टर डैनल साइजिक कहां पैदा होगा ये लोग कहां से पैदा होंगे मुझे आपका नशेब यादा आगया अज़े जी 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 आप ज़र देखे ना कि लिटरिचर को कैसे डिपिक्ट करता था पाक्सान टेलिविजन और नशेब कोई प्ले था बतार किस-किस प्ले का खेर जिकर करें जिए और देखे वो प्ले में सिफ पांच कैरेक्टर से चटारोल ही नहीं था यार जो आपने एक मिडल क्लास मेजिस् है मगर वो माजी उसके अंदर मौजूद है माजी की महरूमिया साथ लेके चलता है क्या सब्जेक्ट था क्या पर्फॉर्मिस थी और यहीं के दाद नशेब की एक बहुत ही हसीन बात जो मुझे अब्दुल्ला हुसाइन साब की लगी कि जब नशेब जब चला तो एक बहुत ही एक नॉलिज हुआ और हमें डिफरिंट यहां पे विमन्स क्लब ने इन्वाइट किया और लोगों ने इन्वाइट किया सवाल जवाब होते थे किरदारों के हवाले से और इत्तफाक से उसमें जो मेरा और सबा का ट्रैक था वो जड़ा ज्यादा पॉपिलर हो ग कि उसको खुश करने के लिए वो सब कुश कर रहा है वो महंगे गिफ्ट्स लेके आ रहा है और वो देखती है और वो फैंक देती है अब्दॉल्ला हुसैन साहब से सवाल पूछा कि अब्दॉला हुसैन साहब ये पताईए कि कौसर आकिर चाहती क्या है उन्हों का मुझे दुझ नहीं पता वो जो तो खुद नहीं पता यह क्या चाती है मुझे अतना पता है कि जो यह चाहती एब इसे मिल नहीं रहा अरे वह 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 आपका जिंदगी का एक तजरुबा है आप अगर मैं आप से पूछूँ आप क्या समझते हैं मर्द जिंदगी में क्या चाहता है और और अच्छा साथ चाहता है एक अच्छा दोस्त चाहता है साथ और दोस्त एक ही या साथ और दोस्त अलग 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 है अच्छा एकठे भी हो सकते हैं वो साथ जिसमें दोस्ती का रिश्टा हो जिसमें आप एक दूसरे से डिसकस कर सकते हो अगर वो साथ आपको महसर आ जाए तो आप बहुत कामयाब हो जाते हैं जिंदगी मे यह जाता है ना जी कि हर कामयाब मर्द के पीछे एक उरत का हाथ है उसके अगर बारीकी में आप चाए ना तो वो क्या है? वो केर है, वो अंडिस्टेंडिंग है, वो उसको मेंटली एक बिल्कुल रिलैक्स करने वली बात है, अगर वो कहीं फसा हुआ है, तो उसको ये कहने वली बात है, कि डोंट वरी, ये बुरा वक्त है, इसको उधर जाएगा, इस पे घबराओ मत, ये निकल जाएगा, और इस अरिएपे आप, यकीन करते हैं कि बरबाद मुर्द के पीछेक्छे हाद होता है, अब बर्बाद मुर्द के पीछे कही आउरतों का हाद होता, अचाली, दो आउरतों के काम नहीं है, ये काम एक और बहुत खुश्रूंगी धराएगा, मसuju मारी, मैरे दिल में और का बड़ा एहतराम है लगी मानिये और मैं हर किसी का बहुत एहतराम करता हूँ. रश्टों के हावाले से बात कर रहा हूँ. तर्वू रिस्पेक्ट को आपनी जो भी पार्टनर अपनी जिम्मधारी ठीक यहां दोनों ने तै की हैं, वो ठीक पूरी ने करेगा, तो बिचारी ओरत की जिन्दगी जहन नों हो जाएगी, इसी तरह और अगर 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 अपमे जिम्दारी नी पूरी करेगी, तो जहां, बिल्कुल ऐसा, तो हम यू कह सकते हैं, कि इसी तरह से अगर औरत खुश नही जाता है या घर जाती है, मधधम में चले आते हैं, यह स्टेज पर आदत पड़ चुकी हुई है, हम स्टेज करते थे और माइक यहां पर लहूर में ट्रेंड नहीं था माइक, यह तो समझ गया, मेरा सवाल यह है, कि घर में फिर बलंपत लै और धीमे सुर में यहनी के गु झाल